दोस्तों, अगर आप परीक्षा में पास होना चाह रहे हैं तो आप सही जगह आए हैं। आप इस चैनल से जुड़ जाइए, हम आपको भरोसा दिलाते हैं आपको हम आपकी परीक्षा में ज़रूर पास कराने में पूरी मदद करेंगे। मदद आपको हम इस प्रकार करेंगे कि आपको वो सारे क्वेश्चन हम आपको प्रोवाइड करेंगे जो आपकी परीक्षा में सबसे ज़्यादा चांस हैं आने के। तो चलिए वीडियो को बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ये वीडियो BA 1st year के सेकेंड सेमेस्टर वाले छात्रों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, जिनका पेपर, जिनका एग्ज़ाम आने वाले दिनों में है, ठीक है, और जिनका सब्जेक्ट हिंदी है। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं BA 2nd semester के हिंदी मॉडल क्वेश्चन और आंसर के बारे में। आप सभी के जानकारी के लिए हम आपको बता दें कि BA second, sorry, BA 1st year के सेकेंड सेमेस्टर में, ठीक है, BA 1st year के सेकेंड सेमेस्टर में जो हिंदी का पेपर होगा उसमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो आपके ऑफिस और कंप्यूटर से जुड़े होंगे, ज़्यादातर तो कंप्यूटर से जुड़े होंगे, ठीक है, क्योंकि आपको इस बार जो यानी कि जो सेकेंड सेमेस्टर लागू हुआ है इस बार से सभी यूनिवर्सिटियों में, इसमें एक अनिवार्य प्रश्न पत्र ये कर दिया गया है कि ताकि बच्चों को पहले से उनको कंप्यूटर और ऑफिशियल जानकारी रहेगी कार्यालयों के बारे में, तो आगे चल के उनको किसी भी समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। इसलिए ये अनिवार्य जो प्रश्न पत्र है या फिर आप लोग कह सकते हैं अनिवार्य सब्जेक्ट है, ये ऐड किया गया है। तो चलिए बिना देरी के हम आपको टॉप लेवल के क्वेश्चन बताएंगे जिनके हाई चांस होंगे आपकी परीक्षा में आने के, और उसका आंसर भी हम आपको बताएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आज की इस वीडियो का पहला प्रश्न है जो कि 40 नंबर से स्टार्ट हो रहा है। 40 से पहले यानी 1 से लेकर 39 तक के जो भी हाई लेवल के क्वेश्चन थे, जिनके हाई चांस थे परीक्षा में आने के, उनको मैंने इस पिछली वाली वीडियो में बता रखा। अगर नहीं देखी है तो इस वीडियो को देखने के बाद उसको भी जाके आप लोग चैनल पे देख लीजिएगा, लेकिन ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पहले देखिएगा, ठीक है। आपको पहला प्रश्न मिल जाएगा, वर्ड प्रोसेसिंग एवं डाटा प्रोसेसिंग के कार्यों का विश्लेषण करिए। ये क्वेश्चन इतना इंपॉर्टेंट है दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि मैं आपको गारंटी दे रहा हूं, ये क्वेश्चन आपकी परीक्षा में, जिसको बोलते नहीं है कभी-कभी आप लोग कहते नहीं कि 99%, तो वही इस क्वेश्चन की मैं गारंटी ले रहा हूँ कि 90% चांस है इस प्रश्न के आने का। और इतनी सरल भाषा में मैं आपको समझा दूंगा कि आप लोग कभी भी भूलेंगे नहीं इसका आंसर, ठीक है। प्रश्न का उत्तर है कि वर्ड प्रोसेसिंग की सहायता से पत्र या रिपोर्ट तैयार कर सकते हैं। इसका मतलब ये है, वर्ड प्रोसेसिंग अगर आप कंप्यूटर से जुड़े हैं, कंप्यूटर की नॉलेज है, तो आपको मालूम होगा कि वर्ड प्रोसेसिंग जहाँ पर लोग मैटर है या फिर कोई रिपोर्ट है या फिर कोई पत्र है टाइप करते हैं, वो चीज़ें जो टाइप होती है वो वर्ड प्रोसेसर जो होता है, ठीक है, उसमें टाइप किए जाते हैं। तो आज की इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है जो कि 40 नंबर से स्टार्ट हो रहा है। इससे पहले के जो एक से नंबर उनतालीस तक के क्वेश्चन थे जिनके हाई चांस थे आपकी परीक्षा में आने के, उनको मैंने पिछले वीडियो में बता रखे हैं। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद उस वीडियो को भी आप लोग देख लीजिएगा, लेकिन ये वीडियो अभी के लिए इम्पॉर्टेंट है, पहले इस पर ध्यान दीजिए, ठीक है। पहला प्रश्न है कि वर्ड प्रोसेसिंग एवं डाटा प्रोसेसिंग के कार्यों का विश्लेषण कीजिए। अगर आप ध्यान से समझेंगे तो मैं आपको भरोसा दिलाता हूँ, इस भाषा में आपको समझा दूंगा इस क्वेश्चन का आंसर कि आप कभी भी इतनी जल्दी भूलेंगे नहीं। उत्तर पे आते हैं, आंसर में लिखना है कि वर्ड प्रोसेसिंग की सहायता से पत्र या रिपोर्ट तैयार कर सकते हैं। वर्ड प्रोसेसिंग ध्यान दीजिएगा, जहाँ पर कोई रिपोर्ट, कोई भी पत्र या फिर आप लोग कोई लेटर, जो भी आप लोग कह लीजिए, जहाँ पर आप टाइप करते हैं उसे ही हम वर्ड पैड, यानी आप लोग कह सकते हैं जैसे कि आप लोग कुछ कॉपी, कॉपी पे आप लोग कुछ लिखते हैं, ठीक है, लिखते हैं तो उसी पर उसी को आप लोग कह सकते हैं वर्ड पैड, यानी जहाँ पर हम शब्दों को लिख रहे हैं, पैड हो गया, ठीक है। उसी तरह कंप्यूटर में भी शब्दों को लिखने के लिए अलग-अलग सॉफ्टवेयर आते हैं, जैसे कि M S Word, notepad, word pad आप सभी को मालूम ही है, ठीक है। नहीं मालूम तो मैं आपको बता दूं कि एम एस वर्ड में आप लोग डेटा प्रोसेसिंग का वर्क कर सकते हैं, यानी उसमें लेटर लिख सकते हैं, पत्र लिख सकते हैं। जैसे कि आपके पास कॉपी है दस वाली या बीस वाली, तो उसमें आप लोग कुछ लेटर लिखते हैं, रिपोर्ट लिखते हैं, या फिर आप लोग किसी को कुछ भी कहते हैं पर्ची में लिखकर, तो उसी तरह कंप्यूटर की भाषा में वर्ड प्रोसेसिंग में यानी कि वर्ड पे लिखा जाता है, वर्ड पैड पे, विनवर्ड होता है, ठीक है, वहाँ पर रिपोर्ट या फिर पत्र तैयार किया जाता है, ठीक है। और उनके शब्दों को बदल सकते हैं, यानी कि अगर कहीं पर ज़रूरत पड़ी तो उनको उन शब्दों को हम बदल भी सकते हैं वर्ड प्रोसेसिंग में, ठीक है। उन, उनके शब्दों, अक्षरों आदि को गिन सकते हैं, वो भी इजीली, बहुत आसानी से, जैसे कि हमने कितने शब्द लिखे हैं किसी लेटर में, किसी पत्र में, किसी रिपोर्ट में, किसी हम आ, आप लोग एप्लीकेशन में, ठीक है, तो उसको आसानी से आप लोग एक ही क्लिक में देख सकते हैं कितना हमने लिखा है। और वर्तनी शब्द कर सकते हैं, यानी कि कोई बार गलती है या फिर कोई एरर है तो उसको भी हम सुधार सकते हैं, ठीक है। वो वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम के माध्यम से विभिन्न प्रकार के फांट को बदला जा सकता है, यानी कि फांट का आप लोग मतलब समझ लीजिए, जो फांट यानी कि स्टाइल जिसको बोलते हैं फांट, जैसे कोई होता है बोल्ड, कोई टेस्ट होता है, जैसे ये नॉर्मल टेस्ट लिखा है, कोई कोई बोल्ड शब्द होता है, ठीक है, वही कोई कोई तिरछा लिखा इटैलिक होता है, ठीक है, ऐसे लिखा होता है, कोई ऐसे लिखते हैं, ठीक है। तो यही चीज़ें होती हैं, इन्हीं को बोलते हैं हम लोग फांट, ठीक है। हिंदी, इंग्लिश, आप लोग जिस भी भाषा में चाहें उनमें बदल सकते हैं फॉन्ट में, ठीक है।
इन्हें इटैलिक कह सकते हैं, यानी तिरछा कह सकते हैं, बोल्ड मतलब बोटा कर सकते हैं, अंडरलाइन मतलब नीचे लाइन भी खींच सकते हैं उस वर्ड में। वर्ड पर वर्ड प्रोसेसर पत्र लेखन, पत्रों की सूची बनाने, ठीक है, प्रतिपादन तैयार करने आदि में अत्यंत उपयोगी है। जोड़ना, घटाना, गिनना, भाग देना आज जो कार्य हमें करने पड़े उन्हें प्रोसेसिंग किया जाता है। यानी कि किसी चीज़ को हम गिने, गुणा करें, भाग दें, कार्य करें, ठीक है, कोई भी टाइप करें हम, उसी को हम प्रोसेसिंग कहते हैं, ठीक है। और डाटा से सूचना निकालने के लिए हमें बहुत सी क्रियाएँ करनी पड़ती हैं, उन सभी क्रियाओं को डाटा प्रोसेसिंग कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, किसी भी चीज़ को हमें निकालने के लिए काफ़ी ज़्यादा वर्क करना होता है, स्टेप बाय स्टेप, ठीक है, प्रोसेस होता है, तो उन्हीं सब क्रियाओं को डेटा प्रोसेसिंग कहा जाता है। डाटा प्रोसेसिंग हम कागज़ कलम लेकर हाथ से भी कर सकते हैं, परंतु आजकल यह सब काम है वो कंप्यूटर की सहायता से किए जाते हैं या फिर करते हैं लोग, ठीक है। बहुत आसान भाषा में आपको I hope समझ में आ गया होगा। वर्ड प्रोसेसर आप लोग यही समझ लीजिएगा कि कंप्यूटर में होता है, जो चीज़ हम जैसे कि कोई रिपोर्ट है, कोई एप्लीकेशन है, अगर वो हम कंप्यूटर में लिखेंगे तो वो वर्ड प्रोसेसिंग में लिखेंगे, ठीक है, उसको वर्ड प्रोसेसिंग कहेंगे, ठीक है। वर्ड पैड में लिखेंगे कंप्यूटर में, बिन वर्ड में लिखेंगे, एम एस वर्ड में लिखेंगे, ओके। अगर वही चीज़ अगर हम कॉपी पेन पे लिखेंगे तो आप लोग उस पर भी लिख सकते हैं, कॉपी पे लिखकर। तो इसकी भाषा में इसको ये कहा जाता है और इसकी भाषा में इसको ये कहा जाता है, ठीक है, जो आपको मैंने बताया। अगला प्रश्न है कि वीडियो फ़ोन के विषय में आप क्या जानते हैं? वीडियो फ़ोन के विषय में चलिए समझते हैं। वीडियो फ़ोन दूरसंचार के क्षेत्र में महत्वपूर्ण उपलब्धि है। इस यंत्र के माध्यम से केवल व्यक्ति की आवाज़ ही नहीं सुनी जा सकती, बल्कि उसका चित्र भी दिखाई पड़ता है। इस प्रक्रिया से टेलीफोन से एक कैमरा और वीडियो, ठीक है, स्क्रीन जुड़ी रहती है। टेलीफोन नंबर मिलाते ही कैमरा चालू हो जाता है और विद्युत संकेतों के माध्यम से आवाज़ एवं चित्र लक्ष्य व्यक्ति तक पहुंच जाते हैं। वीडियो कॉलिंग, वीडियो फ़ोन के I hope इसके बारे में आप लोग अच्छे से लिख देंगे। आज कोई चाहे बंदा छूटा होगा सौ में से एक, एक पॉइंट, एक ही पॉइंट वो भी नहीं छूटा होगा जो इससे परिचित ना हो। सब जानते हैं और सब यूज किए भी हैं। तो इसका आंसर आप लोग अच्छे से लिख लेंगे, ठीक है। लेकिन इस बात को रख, ध्यान रखेंगे, एक ऐसी लैंग्वेज में लिखिएगा जिससे अगला जो एग्जामिनर है वो अट्रैक्ट हो, आपकी वर्ड जो भी आपने सेंटेंस लिखा है उसको समझ सके, ठीक है। अगला प्रश्न है बयालीस नंबर कि मल्टीमीडिया का अर्थ बताइए। तो मल्टीमीडिया का बात समझते हैं कि मल्टीमीडिया हम किसे कहते हैं। मल्टीमीडिया का मतलब होता है टेक्स्ट, डाटा, चित्र, एनिमेशन, ऑडियो, वीडियो, ठीक है। और आप लोग कह सकते हैं कि जो भी मूवीज, ऐसा भी कह सकते हैं, मल्टीमीडिया में आते हैं ये सब, ठीक है। तो वीडियो के समन्वय को का नाम मल्टीमीडिया गया है, दिया गया है। यानी कि जो डेटा होता है, चित्र होता है, एनिमेशन होता है, फोटो होते हैं, इमेज होते हैं, ऑडियो होते हैं, वीडियो होते हैं, मूवी होती है, इनके का जो समन्वय होता है, इनका जो कलेक्शन होता है उसको हम मल्टीमीडिया के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसका अर्थ यही हो गया, ठीक है। अगला इसी में इसका अगला क्वेश्चन समझते हैं। इसी में यहाँ पर कितना क्वेश्चन हो गया, बयालीस, ठीक है। यहाँ पर आ जाएगा तैंतालीस नंबर क्वेश्चन।
तैंतालीस नंबर क्वेश्चन है कि ई शिक्षण क्या है, ठीक है, ई शिक्षण के बारे में समझते हैं। पहले तो मैंने आपको एक बात बताया था, भूल गया कि आपको मालूम होना चाहिए कि BA 2nd semester की जो परीक्षा है वो कुछ यूनिवर्सिटियों में ऑब्जेक्टिव होगी, कुछ में होगी आप लोगों की रिटर्न यानी कि सब्जेक्टिव बेस की। तो वो उन्हीं छात्रों के लिए वीडियो इंपॉर्टेंट है जहाँ पर राइट राइट रिटर्न वाली परीक्षा होगी यानी कि लिखित होगी, ठीक है, उनके लिए इंपॉर्टेंट है, ओके। और जहाँ पर ऑब्जेक्टिव होगी उनके लिए भी वीडियो हम आपको जल्द ही प्रोवाइड करेंगे, लेकिन आपको इस बात को भी ध्यान रखना है कि सारे क्वेश्चन हैं ये आपके अति लघुत्तरीय और लघुत्तरीय विस्तृत तीनों में आ सकते हैं, इसलिए आप लोग इसके बारे में अच्छे से डिटेल में पढ़ते रहिएगा, ठीक है। अगला प्रश्न है कि ई शिक्षण क्या है। ई जहाँ पर लग गया वहाँ पर आप लोग जान जाइएगा इलेक्ट्रॉनिक यानी कि ऑनलाइन दुनिया। यहाँ पर लिखा है ई शिक्षा अनिवार्य रूप से कौशल एवं ज्ञान का कंप्यूटर, ठीक है, कौशल एवं ज्ञान का कंप्यूटर एवं नेटवर्क समर्थित अंतरण है। ई शिक्षा इलेक्ट्रॉनिक अनुप्रयोगों और सीखने की प्रक्रिया के उपयोग को संदर्भित करता है। इस शिक्षा के अनुप्रयोग और प्रक्रियाओं में वेब आधारित शिक्षा, कंप्यूटर आधारित शिक्षा, आभासी कक्षाएं और डिजिटल सहयोग सम्मिलित हैं। इस शिक्षा का मतलब जैसे आ जाए तो आप लोग समझ लीजिएगा इलेक्ट्रॉनिक यानी कि ऑनलाइन माध्यम से पढ़ाई करना या पढ़ना या फिर किसी के द्वारा क्लासेस लेना, ठीक है। मोबाइल के द्वारा ऑनलाइन आप लोग कुछ सर्च कर लेते हैं, किसी ऑनलाइन क्लास को आप लोग ज्वाइन कर लेते हैं, ठीक है, वहाँ से पढ़ाई करते हैं। जैसे आप एक प्रकार से ये वीडियो देख रहे हैं तो आप लोग ऑनलाइन ही पढ़ाई कर रहे हैं, आप लोग ऑनलाइन ही शिक्षण प्रशिक्षण जो है वो प्राप्त कर रहे हैं, ठीक है, आपको जानकारी मिल रही है। ये एक प्रकार से आपका ई शिक्षण हो गया, ठीक है, ऑनलाइन आप लोग जानकारी ले रहे हैं जिससे हमारी वीडियो देख रहे हैं, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि ब्लॉग किस क्या क्या तात्पर्य है। बहुत ही जनरली क्वेश्चन है दोस्तों, मैं अब इसी से जुड़ा हूँ कंप्यूटर, ठीक है, क्षेत्र से, तो मुझे तो पूरी जानकारी है, लेकिन बहुत सारे छात्र हैं जिनको नहीं जानकारी। मैं आपको बता दूं ब्लॉग किसे कहते हैं। ब्लॉग एक प्रकार की वेबसाइट है जिसे उल्ट, ठीक है, उल्टे क्रम, ठीक है, कलानुक्रम में व्यवस्थित किया जाता है, अर्थात पुराने पृष्ठ व पोस्ट पोस्ट नीचे होती हैं होते हैं और नवीन प्रकाशित पोस्ट व पृष्ठ सबसे ऊपर प्रदर्शित होते हैं। ब्लॉग को अकेले व्यक्ति अथवा समूह द्वारा लिखा जा सकता है। इस प्रकार ब्लॉगर किसी विषय विशेष पर अपने विचार प्रकाशित करते हैं। ब्लॉग दोस्तों उसे ही कहते हैं जैसे आपने इंटरनेट पे सर्च किया कि आप लोग कह सकते हैं कि हाँ, रहीम दास जी का जीवन परिचय दीजिए। आपने गूगल पे डाला कि रहीम दास जी का जीवन परिचय दीजिए या फिर तुलसीदास जी का जीवन परिचय दीजिए, आपने गूगल पे लिखा, ठीक है। उसके बाद आपके सामने बहुत सारे रिजल्ट आ गए। उसमें लिखा है कि जो तुलसीदास या रहीमदास जो भी कवि हैं उनका जो जीवन परिचय है वो निम्नवत है। आ गई आप लोगों के वेबसाइट कई सारी ओपन होके आ जाएंगे आप लोगों के सामने। जैसे आप लोग ये लिखेंगे तो उसमें से जिस पे आप लोग क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आपके सामने ओपन हो जाएगा, लिखा रहेगा कि तुलसीदास का जीवन परिचय। उसके नीचे फिर लिखा रहेगा तुलसीदास का जन्म यहाँ हुआ और इनके इस सन में हुआ, इनके माता पिता का ये नाम था, इनकी कृति आए हैं, रचनाएँ हैं। तो आप लोग जो वो पढ़ रहे हैं उसी को ही ब्लॉग कहते हैं, ठीक है। ब्लॉग जो होता है वो किसी समूह या फिर किसी इंडिविजुअल पर्सन के द्वारा, अकेले व्यक्ति के द्वारा लिखा जाता है। जो आप पढ़ रहे हैं वो किसी न किसी व्यक्ति के द्वारा लिखा जाता है, ठीक है। तो उस लिखने वाले व्यक्ति को ब्लॉगर कहेंगे और जो आप पढ़ रहे हैं उसे हम ब्लॉग कहेंगे, ठीक है। समझ में आ गया? बस आपको इतना ही समझ आ जाएगा, बहुत ही काफ़ी है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि स्वयं पोर्टल क्या है। चलिए इसके बारे में समझते हैं। लिखा है कि Swayam study web of active learning for young, ठीक है, स्पीकिंग माइंडस अर्थात युवा आकांक्षी मन के लिए सक्रिय अधिगम का वेब अध्ययन का संक्षिप्त रूप है। यह भारत सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय एवं अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद के द्वारा विकसित किया गया है। एक ऑनलाइन एजुकेशन पोर्टल है। स्वयं ऑनलाइन एजुकेशन पोर्टल की घोषणा एक फरवरी 2017 को पेश आम बजट में भारत द्वारा, ठीक है, भारत सरकार द्वारा की गई, जिसे 9 जुलाई 2017 को तत्कालीन राष्ट्रपति माननीय प्रणब मुखर्जी द्वारा लॉन्च किया गया। तो जो स्वयं है, स्वयं पोर्टल जो है, एक प्रकार का एजुकेशन पोर्टल है, जहाँ से आप लोग अपन कुछ जानकारी ले सकते हैं, पढ़ाई अपनी कर सकते हैं, ठीक है, अपने कोर्स के बारे में जान सकते हैं, ठीक है, अपने क्वेश्चन का आंसर प्राप्त कर सकते हैं। तो एक प्रकार का पोर्टल है, ठीक है, जो कि गवर्नमेंट के द्वारा प्रोवाइड किया गया है, फिर लॉन्च किया गया है, ओके। और इसकी जो घोषणा है वो इस सन में हुई है और इसकी जो, ठीक है, वो प्रणब मुखर्जी द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। सन आप लोगों को मालूम यहाँ पर दिख ही रहा है पूरा का पूरा, और जिसके माध्यम से इसको लॉन्चिंग की गई उसका भी नाम लिखा है प्रणब मुखर्जी राष्ट्रपति जी जो है, ठीक है, समझ में आ गया। अगला प्रश्न है कि स्वयं पोर्टल के उद्देश्य बताइए, यानी कि जो स्वयं पोर्टल बनाया गया है सरकार के द्वारा, भारत सरकार के द्वारा, उसका मुख्य उद्देश्य क्या है, किस चीज़ क्यों बनाया गया है, उसका क्या मेन एम क्या है। तो आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा है, पहला है कि पहुँच, यानी लोगों तक वो अच्छे से पहुँच सके, और जो है निष्पक्षता, यानी कि अच्छे से लोगों को समझ में आए, ठीक है, स्पष्ट रहे। और सा नंबर है गुणवत्ता, यानी कि उसमें कुछ ऐसे गुण हों जिस, ठीक है, जैसे कि कुछ मुख्य गुण हो जिससे लोगों को उनके जीवन में या फिर उन जो भी पढ़ाई कर रहे हैं उनमें उनको प्रभाव डाले और उसमें कुछ बदलाव दिखे, यानी कि कुछ गुण दिखे, ठीक है, इसलिए वो बनाया गया। और लिखा है कि स्वयं पोर्टल से कक्षा नौ से स्नातकोत्तर, यानी कि नवीं क्लास से लेकर स्नातकोत्तर, ठीक है, स्नातक और स्नातक के छात्र जो भी यूजी पीजी के हैं स्तर की पढ़ाई की जा सकती है। इस पर कला ग्रुप, विज्ञान ग्रुप, मानविकी, इंजीनियर, तकनीकी, विधि, चिकित्सा एवं कृषि आदि को ज्ञान प्राप्त किए जा सकते हैं। स्वयं पर उपलब्ध सारे पाठ्यक्रम निःशुल्क हैं, यानी कि इस पर जो आप लोग एजु पर जो भी एजुकेशन शिक्षा प्राप्त करेंगे वो सारी की सारी फ्री है, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि यूनिकोड क्या है। यूनिकोड चलिए मैं आपको बताता हूँ, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन आपको जानना जरूरी इसके बारे में, ठीक है। यूनिकोड का आशय एक समान, ठीक है, मानकीकृत कोड जिससे आप लिपि चिन्हों की आवश्यकता की पूर्ति हो। यह प्रत्येक अक्षर के लिए एक विशेष संख्या प्रदान करता है। यूनिकोड मुख्य रूप से नंबर से संबंधित है। यह प्रत्येक अक्षर के लिए एक संख्या निर्धारित करके अक्षर व वर्णों को संग्रहित करता है। यू, ठीक है, यूनिकोड की स्थापना यूनिक, ठीक है, यूनिकोड स्टैंडर्ड जो आधुनिक सॉफ्टवेयर उत्पादों एवं मानकों में पाठ की प्रस्तुति को निर्देशित, ठीक है, निर्देशित करता है के विकास, विस्तार और उसके प्रयोग को बढ़ावा देने के, ठीक है, लिए, बढ़ावा देने के लिए की गई थी। यूनिकोड, ध्यान दीजिएगा, यूनिकोड ट्रांसफॉर्मेशन फॉर्मेट जिसे UCS transformation format I S O I C, ठीक है, आई ई सी सोलह, सॉरी, दस हज़ार छः सौ छियालीस मानक भी कहा जाता है। तो मैं आपको बता दूं कि यूनिकोड जो है वो क्या है, वो कैसे दिखता है। जैसे आप लोग देखेंगे आप तुरंत समझ जाएंगे, ठीक है। आप लोगों ने कंप्यूटर तो देखा ही होगा, उसमें जो लगा कीबोर्ड होता है उसको तो ज़रूर आपने देखा होगा, या फिर लैपटॉप में आप लोग जो की दबाते हैं उसको ज़रूर देखा होगा कीबोर्ड, ठीक है। तो वो जो कीबोर्ड आप लोग ए बी सी डी या फिर रोमन अंक होती है, फिर अल्फ़ाबेट जो होते हैं, या फिर आपकी न्यूमेरिक की होती हैं या स्पेशल की होती हैं, उनको जो आप प्रेस करते हैं वो किसी ना किसी, ठीक है, वो यूनिकोड से बनी होती हैं। आपको तो लगता है हम यहाँ पर ए दबा रहे हैं, बी दबा रहे हैं, सी, लेकिन वो किसी न किसी यूनिकोड से बनी होती हैं, ठीक है, जो कि मशीनी लैंग्वेज है, ठीक है। तो तब आप लोग जो प्रेस करते हैं तो वही एक यूनिक कोड होता है। ध्यान आ गया आप लोगों को? तो बस आप लोग तो दबाते ए हैं, बी हैं, लेकिन वो जो है कंप्यूटर समझता है कि आपने ए और बी नहीं दबाया, आपने एक यूनिक कोड बनाया है जिससे ए बन रहा है। ओके, समझ में आ गया, ठीक है। अगला प्रश्न है कि पोस्टर की उपयोगिता क्या है। बहुत ही सिंपल सा और जनरली क्वेश्चन है कि यह एक विचार, घटना या उत्पाद का अस्थायी प्रचार माध्यम है जिसे सार्वजनिक स्थान पर जन समुदाय के निर्मित बड़े पैमाने पर देखने हेतु रखा जाता है। पोस्टर को आकर्षक एवं सूचनापरक दोनों प्रकार बनाया जाता है। पोस्टर के द्वारा घटना, विशेष संगीतकारों और फिल्मों आदि का प्रचार प्रसार किया जाता है। आधुनिक पोस्टर 1840 और 1850 के, 1850 के दशक का है। पोस्टर विशेषज्ञ जॉन वार्निकोट लिखते हैं कि 100 वर्ष से भी कम समय में यह एक महत्वपूर्ण कला के रूप में पहुंचाना है, ठीक है, पहुंचाना जाने लगा। आधुनिक युग में विज्ञापन पोस्टर एक विशेष प्रकार की ग्राफिक कला बन गया है। तो आप सभी को मालूम है कि पोस्टर क्या है, जो कि पोस्टर होता है किसी भी प्रचार प्रसार या फिर विज्ञापन ऐड के लिए ये पोस्टर का यूज किया जाता है। और ये सन याद रखिएगा 1840 और 1850, ठीक है, इनके दशक जो कि हमारे पोस्टर जो विशेषज्ञ है जॉन वार्निकोट ये लिखते हैं कि इसका जो कला है वो बहुत ही जल्दी जो है इस प्रकार की कम से कम समय में महत्वपूर्ण जो कला है उसको ज़्यादा से ज़्यादा लोग जानने लगे हैं, ठीक है।
अगला प्रश्न है कि पोस्टर की विशेषताएं क्या हैं। पोस्टर की विशेषताएं यहाँ पर पॉइंट वाइज लिखी हैं कि पोस्टर कई रंगों का संयोजन से बनाया जाता है, ठीक है। पोस्टर की आकस्मिक रूप से पढ़ा जा सकता है। पोस्टर में संदेश के साथ एक तस्वीर भी होनी चाहिए। पोस्टर ऐसे होनी चाहिए जो देखने को स्पष्ट हो, जिससे लोगों को आसानी से समझ में आ जाए, ठीक है। तो ये रही पोस्टर की प्रमुख विशेषताएँ। अगला प्रश्न है कि पोस्टर के प्रकार क्या क्या हो सकते हैं। तो पोस्टर एक प्रकार का शैक्षणिक क्षेत्रों में भी यूज किया जाता है, ठीक है। शैक्षिक विचार वाले पोस्टर, प्रचार हेतु पोस्टर यानी कि प्रचार जैसे किसी ऐड हो, जैसे कि आप लोगों का चुनाव होता है, ठीक है। और तीसरा है अभियान पोस्टर, जैसे कि कोई सरकार के द्वारा अभियान चलाया जाता है उसमें यूज किया जाता है। फिल्मों के पोस्टर, कोई मूवी रिलीज होती है, सॉन्ग रिलीज होता है तो उसका भी पोस्टर रिलीज किया जाता है और दूर दूर आप लोग देखते हैं कि लगाए जाते हैं, ठीक है। और वाणिज्यिक पोस्टर आप लोगों को मालूम है कि वाणिज्यिक पोस्टर क्या होते हैं, ठीक है। तो ये भी तरह तरह की जगहों पर अपने जब भी इसकी ज़रूरत पड़ती है तो वाणिज्यिक वाले पोस्टर भी लगाए जाते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि शोध के प्रकार बताइए। तो शोध के प्रकार जो लिखना है वो आपको मैं बता दूं, लिखना है कि शोध कार्य में, ठीक है, शोध कार्य में शोधकर्ता किसी तथ्य के बार बार, ठीक है, किसी तथ्य को बार बार देखता है जिसमें, जिससे उसके संबंध में, ठीक है, प्रदत्तों को एकत्र करता है, उन्हीं के आधार पर निष्कर्ष निकाला जाता है। समस्त शोध के दो वर्गों में विभाजित किया गया है। पहला है मूलभूत शोध, दूसरा है, ठीक है, व्यवहृत शोध। तो शोध के दो प्रकार है, मूलभूत शोध और व्यवहृत शोध, याद रखिएगा इनको, ठीक है। तो ये रहे बहुत ही हाई लेवल के क्वेश्चन, जो कि सारे के सारे हाई चांस हैं आपकी परीक्षा में आने के। इसमें से तीन चार क्वेश्चन ऐसे हैं जो आपकी परीक्षा में हंड्रेड परसेंट देखने को मिलेंगे, वो चाहे अति लघु उत्तरीय, चाहे लघु उत्तरीय, चाहे विस्तृत उत्तरीय, आपको देखने को भी मिलेंगे आपकी जब परीक्षा लिखित होगी तो, ठीक है। अगर आपको वीडियो जरा सी भी अच्छी लगी तो लाइक करिएगा, और भी इसी तरह के क्वेश्चन और भी सब्जेक्ट के चाहिए तो कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा। हम आपको मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।